तो हेलो दोस्तों, आज हम लोग एक नए थिंकर युर्गेन हैबरमास के बारे में पढ़ेंगे। इनका जन्म उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था और इसके आगे कुछ नहीं लिखा है, इसका मतलब है कि अभी ये जीवित है। तो अभी ये अपने नर्वस नाइन्टीज़ में है और ये जर्मनी के जर्मनी के थिंकर हैं और ये फ्रैंकफर्ट जो विश्वविद्यालय है वहाँ पर पढ़ाने का काम किया करते थे समाज विज्ञान शोध पीठ में। और उनका जो कार्य था ये मार्क्स के विचारों की प्रासंगिकता पर, मार्क्स के विचारों की प्रासंगिकता पर अध्ययन अध्यापन करना था। तो शुरू में तो फ्रैंकफर्ट स्कूल में जो फ्रैंकफर्ट विश्वविद्यालय था वहाँ पर जो हेड थे उसके कौन थे? हरखाइमर थे, हरखाइमर थे। तो वहाँ पर एक और अन्य थिंकर थे जिनका नाम था Theodor Adorno. Theodor Adorno Theodor Adorno को एक रिसर्च असिस्टेंट की ज़रूरत थी, तो उस हैसियत से युर्गेन हैबरमास आते हैं और आगे चल के ये बहुत ज़्यादा नाम कमाते हैं। हालांकि उनको कुछ समय बाद फ्रैंकफर्ट विश्वविद्यालय से निकाल दिया जाता है, लेकिन फिर वो बाद में उसी विश्वविद्यालय में आते हैं और इस समय वो हेड बन के आते हैं, हरखाइमर की जगह लेते हैं और अपना सिद्धांत प्रतिपादित करते हैं। चलिए इसका थोड़ा सा देख लेते हैं युर्गेन हैबरमास के जो जीवन चरित्र है उसको। तो हैबरमास का एक आदर्श वाक्य है, सारे सामाजिक जीवन का मूल आधार मुक्त की कामना है। मुक्ति की कामना यानी हम लोग अपने आप को कैसे मुक्त कर सकें, मुक्त कर सकें सामाजिक बंधनों से, आर्थिक बंधनों से, जातिगत, धार्मिक, इन सब बंधनों से हम अपने आप को कैसे मुक्त कर सकें। सारे सामाजिक जीवन का मूल आधार क्या है? मुक्त की कामना। युर्गेन हैबरमास का जन्म जर्मनी में हुआ था। ये नव मार्क्सवादी हैं। हमने देखा है कि नव मार्क्सवादी कौन होते हैं, न्यू मार्क्सिस्ट, तो जो मार्क्स के मैटर को और हेगल के आइडिया को मिला देते हैं और दोनों चीज़ों को मूविंग फोर्स ऑफ हिस्ट्री मानते हैं। दोनों चीज़ों को मानते हैं कि दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं कोई भी क्रांति के लिए। तो यही बात है। इसमें हमने बहुत सारे थिंकर्स भी देखे थे, जिसमें से ग्रामसी पहला ऐसा थिंकर था तथा फ्रैंकफर्ट स्कूल से जुड़े हुए द्वितीय पीढ़ी के लब्ध प्रतिष्ठित आलोचनात्मक सिद्धांत शास्त्री यानी क्रिटिकल थ्योरिस्ट थे। ये दूसरी पीढ़ी के दूसरी पीढ़ी के आलोचनात्मक सिद्धांत शास्त्री रहे हैं। पहली पीढ़ी में कौन था? पहली पीढ़ी में हरखाइमर था। हमने देखा था हरखाइमर जो कि हेड था उस समय फ्रैंकफर्ट विश्वविद्यालय में, तो ये पहली पीढ़ी का था और ये दूसरी पीढ़ी के थे। उन्नीस सौ छप्पन में ये फ्रैंकफर्ट विश्वविद्यालय जर्मनी में आए तथा इनकी सामाजिक अनुसंधान संस्था फ्रैंकफर्ट स्कूल के प्रसिद्ध प्रोफेसर थियोडोर अडोर्नो के शोध सहायक ही बने थे। परंतु तीन साल बाद ही इस स्कूल के प्रमुख मैक्स हॉर्खाइमर के साथ विवाद हो गया इनका, अतः उन्होंने यह संस्थान छोड़ दिया तथा हाइडलबर्ग विश्वविद्यालय में दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर बन गए। उन्नीस सौ चौंसठ में पुनः फ्रैंकफर्ट स्कूल में लौट आए। वहाँ दर्शन शास्त्र व समाजशास्त्र के प्रोफेसर के रूप में हॉर्काइमर की कुर्सी संभाली तथा आलोचनात्मक सिद्धांत को नवीन ऊंचाइयाँ दी। उन्नीस सौ चौरानवे में यहाँ से सेवानिवृत्त हो गए। फ्रैंकफर्ट समुदाय के अन्य सदस्यों की भांति हैबरमास पर भी हीगल व कार्ल मार्क्स का प्रभाव बहुत ज़्यादा है। उन्होंने आधुनिकता मॉडर्निटी पर अपने व्याख्यान दिए हैं में हेगल को आधुनिकता का जनक माना है। ये हेगल को हेगल को आधुनिकता का जनक मानते हैं। आलोचनात्मक सिद्धांत क्रिटिकल थ्योरी के समर्थक होने के कारण ये मार्क्स को केंद्र बनाकर उसे स्वीकार, अस्वीकार और संशोधित करते हैं। तो हमने देखा था कि ये मार्क्स के मैटर को स्वीकार करते हैं, साथ ही उसे उसके जो मैटर है उसको स्वीकार करते हैं, उसके आइडिया को उसमें ऐड करते हैं, लेकिन मैटर ही हर चीज़ है यानी इकोनॉमिक जो डिटर्मिनिज्म है उसको अस्वीकार करते हैं। इनके अध्ययन पर मैक्स वेबर के तर्क संगतता एवं बुद्धि संगतता यानी रैशनैलिटी सिद्धांत का भी प्रभाव पड़ा है। तो ये मैक्स वेबर से भी प्रभावित है। रैशनैलिटी जो एक व्यक्ति में होती है उसके कारण व्यक्ति अपने जीवन के जो निर्णय लेता है उससे भी ये प्रभावित हैं। फिर हैबरमास ने जहाँ संचार क्रिया सिद्धांत यानी कम्युनिकेटिव एक्शन थ्योरी, सार्वजनिक क्षेत्र पब्लिक स्फीयर, विमर्शी लोकतंत्र डिलिबरेटिव डेमोक्रेसी, आधुनिकता व ज्ञानोदय मॉडर्निटी एंड एनलाइटनमेंट जैसी अवधारणाओं का निर्माण व समर्थन किया है। वहीं सामंतवाद, मार्क्स के आर्थिक निर्धारणवाद, प्रत्यक्षवाद पॉजिटिविज्म, पार्सन्स व मार्टन के प्रकार्यवाद यानी फंक्शनलिज्म तथा उत्तर आधुनिकतावाद यानी पोस्ट मॉडर्निज्म का विरोध किया है। पोस्ट मॉडर्निज्म का विरोध किया। इनका मानना था कि आधुनिकता अभी अधूरा प्रोजेक्ट है, आधुनिकता अभी अधूरा प्रोजेक्ट, अभी हम आधुनिक उस रूप में हुए नहीं। भारत में भले डेमोक्रेसी है लेकिन डेमोक्रेसी वो एक मोबोक्रेसी है, अभी डेमोक्रेसी के रियल फ्रूट्स हमने चखे नहीं हैं। तो हम कैसे कह सकते हैं कि आधुनिकता, हम आधुनिकता को पार करके पोस्ट मॉडर्निज्म की तरफ बढ़ चुके हैं, जबकि ऐसा है ही नहीं। अब आधुनिकता ही अधूरा प्रोजेक्ट है। हैबरमास ने फ्रैंकफर्ट स्कूल की द्वितीय पीढ़ी का विद्वान नव आलोचनावादी सिद्धांत यानी नियो क्रिटिकल थ्योरी का प्रमुख निर्माता होने के रूप में तीन कार्यक्रमों को प्राथमिकता दी है। पहला, अन्य आलोचनात्मक सिद्धांत शास्त्रियों की तरह अगस्त कॉम्टे के प्रत्यक्षवाद का और वियना सर्किल के न प्रत्यक्षवाद की आलोचना की। तो पॉजिटिविज्म क्या है कि जो प्रत्यक्ष है वही सही, बेसिकली तथ्यों पर फोकस करते हैं। इसी तरह जो नियो पॉजिटिविज्म है वो भी तथ्य, विज्ञान, अनुभव इन सब चीज़ों पर फोकस करता है। तो अगस्त कॉम्टे के प्रत्यक्षवाद यानी जो प्रत्यक्ष है, जो जिसे हम अनुभव कर सकते हैं, जिसे हम देख सकते हैं, वही बस केवल सत्य है, उसकी आलोचना की। दूसरा, वियना सर्कल के जो नव प्रत्यक्षवाद है न्यू पॉजिटिविज्म, जहाँ पर तथ्य, विज्ञान और अनुभव पर बात की जाती है, उसकी भी आलोचना ये करते हैं। द्वितीय नव मार्क्सवादी के रूप में समकालीन परिदृश्य के अनुसार मार्क्सवादी सिद्धांतों को व्यवहारिक तथा उपयोगी बनाया। तो हमने देखा था कि जो पीठ का सृजन हुआ था, पीठ का सृजन हुआ था सामाजिक अनुसंधान संस्था, इसका उद्देश्य ही यही था कि इसका उद्देश्य ही यही था जो मार्क्स है उसकी प्रासंगिकता को सिद्ध करना, उसकी प्रासंगिकता को सिद्ध करना। फिर तीसरा तो ज्ञानोदय, प्रबोधन तथा आधुनिकता की धारणा को आगे बढ़ाया तथा उत्तर आधुनिकतावाद का विरोध किया। हमने देखा है पोस्ट मॉडर्निज्म का ये विरोध करते हैं। उनका कहना था कि आधुनिकता अभी एक अपने आप में अधूरा प्रोजेक्ट है, तो आप उत्तर आधुनिकता की ओर बढ़ कैसे सकते हैं। कम्युनिकेशन के तीन हिंदी पर्याय हो सकते हैं, अभिव्यक्ति, संप्रेषण, संचार। आगामी प्रश्नों में इन तीनों हिंदी शब्दों का अदल बदल का प्रयोग किया गया है, पर अंग्रेजी शब्द एक ही है, क्या? कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन। और ये संचार पर इसका ज़्यादा फोकस है, संचार का। हालांकि कम्युनिकेशन का मतलब अभिव्यक्ति और संप्रेषण दोनों हो सकता है, तीन और संचार तीनों हो सकता है, लेकिन संचार सेंस में उपयोग करता है हाबरमास। हाबरमास की रचनाएं हैं, पहला है the structural transformation of public sphere, उन्नीस सौ बासठ में बुक आती है the structural transformation of public sphere, उन्नीस सौ नवासी में इसका अंग्रेजी रूपांतरण आया। फिर थ्योरी एंड प्रैक्टिस उन्नीस सौ तिरसठ में, टुवार्ड्स अ रैशनल सोसाइटी उन्नीस सौ सड़सठ में, technology and science as an ideology उन्नीस सौ अड़सठ में, लेजिटिमेशन क्राइसिस वैधता का संकट उन्नीस सौ पचहत्तर में, communication and evolution of society ये उन्नीस सौ उनसठ में, थ्योरी ऑफ कम्युनिकेटिव एक्शन ये उन्नीस सौ इक्यासी में बुक आती है, theory of communicative action. The philosophical discourse of modernity ये उन्नीस सौ पचासी में बुक आती है। Between facts and norms contribution to the discourse theory of law and democracy ये उन्नीस सौ छियानवे में बुक आती है। Religion and rationality essay on reason God and modernity उन्नीस सौ उन्नीस सौ अंठानवे में। फिर old Europe new Europe core Europe दो हज़ार पाँच में बुक आती है। द डिवाइडेड वेस्ट ये दो हज़ार छः में बुक आती है, डिवाइडेड वेस्ट। अब नेक्स्ट है हैबरमास का नव मार्क्सवाद व आलोचनात्मक सिद्धांत। तो पहले तो मार्क्सवाद की आलोचना की है, मार्क्सवाद की आलोचना की है। तो हैबरमास का जो संबंध है वो फ्रैंकफर्ट स्कूल और आलोचनात्मक सिद्धांत से, इसलिए वे मार्क्स की आलोचना भी करते हैं। आलोचना के बिंदु क्या क्या हैं? आर्थिक निर्धारणवाद, वही इकोनॉमिक डिटर्मिनिज्म की हर हर जो समस्या है उसके पीछे इकोनॉमिक रीजन है, इसकी वो वकालत करता है कौन? मार्क्स। लेकिन इसको इसका विरोध करता है कौन? हरखाइमर। मार्क्स व परंपरागत मार्क्सवादी क्लासिकल मार्क्सिस्ट मानते हैं कि आर्थिक तत्व अर्थव्यवस्था ही समाज में प्रत्येक परिवर्तन का मूल कारण है। अर्थव्यवस्था ही राज्य व राजनीति को नियंत्रित करती है। इसके पास उत्पादन के साधनों का स्वामित्व होता है। राज्य पर उसी वर्ग का नियंत्रण व प्रभुत्व होता है, जैसा कि पूंजीवादी पूंजीवाद में पूंजीपति वर्ग का प्रभुत्व होता है। लेकिन हैबरमास इस आर्थिक निर्धारणवाद के आलोचक हैं। उनके अनुसार आज सांस्कृतिक व राजनीतिक जीवन बदल गया है। आज अर्थव्यवस्था, राज्य व्यवस्था तो वह राजनीति को प्रभावित नहीं करती, बल्कि इसका उल्टा भी होता है, उल्टा भी होता है, ना? अर्थव्यवस्था नहीं बल्कि राज्य व्यवस्था भी अर्थव्यवस्था को प्रभावित करती है। हमने देखा था, उदाहरण देखा था कैसे सरकार पेट्रोल, डीजल इन सब के दाम अपने अपने से फिक्स कर देती है। तो ये अर्थव्यवस्था में भारत की जो सरकार है शुरू में मिक्स्ड इकोनॉमी लेकर आई, प्लान्ड इकोनॉमी लेके आई, अब इकोनॉमी को खुला छोड़ा जा रहा है। तो ये राज्य है जो इकोनॉमी को निर्धारित कर रहा है, इकोनॉमी नहीं कर रही राज्य को प्रभावित। तो दो तरफा काम होता है, एक तरफा नहीं होता है। आज राज्य स्वयं अर्थव्यवस्था की दिशा निर्धारित करता है। उदाहरण के लिए उन्नीस सौ नब्बे में जब एलपीजी आया था तो ये एलपीजी यानी इकोनॉमी को किसने प्रभावित किया था? राज्य स्वयं ने प्रभावित किया था। उसके पहले जो लाइसेंस कोटा परमिट राज था उसको भी किसने प्रभावित किया था? राज्य ने प्रभावित किया था। तो उन्नीस सौ नब्बे के बाद हमारे देश में जो आर्थिक उदारवाद, निजीकरण व वैश्वीकरण आया, इसका निर्णय तत्कालीन नरसिम्हा राव सरकार ने यानी राज्य ने ही राज्य ने ही लिया था। दूसरा जो आलोचना का पॉइंट है मार्क्स का, ये मार्क्सवाद का, ये आर्थिक शोषण की बजाय मनोवैज्ञानिक व नजाती शोषण पर ये बात करते हैं। तो हैबरमास के अनुसार समकालीन विकसित समाजों में श्रमिक आर्थिक अभाव और शोषण के शिकार नहीं। आर्थिक क्यों? क्योंकि अब हर देश में बहुत ज़्यादा सरप्लस होने लगा है, बहुत ज़्यादा खुशहाली आ गई है, प्रॉस्पेरिटी आ गई है। तो अब आर्थिक अभाव और शोषण नहीं रह गया। उनकी जो आर्थिक हालात और पगार तो अच्छी है, उनकी आर्थिक हालात और पगार तो अच्छी है, पर उनका मनोवैज्ञानिक और नजाती शोषण हो रहा है। आप गोरे हो, आप काले हो, आप दलित हो, ये शोषण ज़्यादा हो रहा है। अर्थात शोषण का स्वरूप अब बदल चुका है। आधार के साथ साथ संरचनाएं भी महत्वपूर्ण हैं। तो आधार या कि इकोनॉमिक स्ट्रक्चर, इसके साथ साथ संरचनाएं यानी राज्य, सरकार, धर्म, विश्वास, मूल्य, विचारधारा, ये भी महत्वपूर्ण हैं। मार्क्स ने अपने ऐतिहासिक भौतिकवाद में केवल आधार बेस को ही परिवर्तन का एक कारण माना। Economic structure is basic structure and all other structure dependent on economic structure, तथा अधिसंरचनाओं की उपेक्षा कर दी थी। जबकि हैबरमास के अनुसार अधिसंरचना के एक तत्व के रूप में संचार, संचार कम्युनिकेशन की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है परिवर्तन में। संचार बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है परिवर्तन में। अगर संचार नहीं होगा, ये मीडिया क्या करती है? मीडिया संचार ही तो करती है, कम्युनिकेशन ही तो करती है और परिवर्तन ला देती है। उन्नीस दो हज़ार ग्यारह में अन्ना हजारे का आंदोलन हुआ था, तो इसमें बाबा रामदेव इसमें जुड़े हुए थे। तो ये ये आंदोलन ये आंदोलन इतना तीव्र गति से इतनी ऊंचाइयों तक पहुंचा, इसका कारण क्या था? कारण क्या था? कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन हर समय मीडिया में ये चीज़ें आ रही थी। कम्युनिकेशन हुआ और परिवर्तन हुआ। तो परिवर्तन के लिए कम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया। हैबरमास इस संदर्भ में अभिव्यक्तिशील तर्क यानी कम्युनिकेटिव रीजन को महत्वपूर्ण माना है। इसके तहत आधार व संरचना के निर्माण में संचार की भूमिका निर्णायक होती है। तो अब इवन जो आधार यानी इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है उसको भी संचार प्रभावित करता है। हमने देखा है कि मीडिया में शेयर्स मार्केट और बहुत सारी जानकारी आती है, तो ये क्यों आती है? ये आती है तभी तो हम लोग उसके बारे में समझ पाते हैं, परिवर्तन ला पाते हैं, बदल सकते हैं चीज़ों को। इसीलिए तो अब संचार की भूमिका बहुत ही निर्णायक हो गई है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी की प्रभुत्वकारी भूमिका। कार्ल मार्क्स वर्ग प्रभुत्व व शोषण का एकमात्र कारण आर्थिक संसाधनों पर अमीरों का कब्जा मानता है। हैबरमास ने आधुनिक पूंजीवादी प्रभुत्वकारी शक्तियों में विज्ञान व तकनीक, साइंस और टेक्नोलॉजी को शामिल किया, क्योंकि विज्ञान और प्रौद्योगिकी के अप्रत्याशित विकास ने मानव की स्वतंत्र सोच, तार्किकता व मौलिकता को समाप्त कर दिया। अब हम हर वक्त हर वक्त मोबाइल से चिपके रहते हैं, हमें वही दिखाया जा रहा है। हम अगर एक रील्स हमने अ, किसी धर्म विशेष के संदर्भ में देख ली तो हमें उसी उसी चीज़ के बारे में दिखाया जाता है। तो हमारी जो मौलिक सोच है, हमारी जो तरह तरह के विचार देखते थे, अब वो रह नहीं गया है। जो मीडिया डाइवर्स हुआ करती थी पहले के, आप न्यूज न्यूज़ों की डिबेट देखें, जो दूरदर्शन के पहले के चैनल जो थे, जो पहले जो न्यूज़ आती थी उसकी क्वालिटी देखें और आज देखें, बहस बहस और बहस केवल, और एक ही तरफ चीज़ों को ढकेला जा रहा है। तो इससे हमारी जो मौलिकता है, हमारी पर्सनैलिटी है, वो कचड़े में चली गई। हम केवल वही सोच रहे हैं जो हमें इंटरनेट परोस रहा है, हम वही आ, देख पा रहे हैं। हम हमारी जो बुद्धि है वहीं तक सीमित हो गई है जहाँ तक इंटरनेट है। तो ये थोड़ा सा समस्या तो है। हैबरमास का आदर्श वाक्य है कि सारे सामाजिक जीवन का मूल आधार मुक्ति की कामना। पर विज्ञान व तकनीक ने मुक्ति कामना का मुक्ति कामना पर कुठाराघात किया है। क्योंकि मुक्ति की कामना यानी कि हम अपने स्वतंत्र विचार रख सकें, हमारा स्वतंत्र हमारी स्वतंत्र चेतना हो, हमारे स्वयं के जो बर्ड व्यू हो वो स्वतंत्र हो, किसी से हम रेडिकलाइज्ड नहीं हो। ये है स्वतंत्रता, ये है मुक्ति की कामना कि हम अपने आप में एक स्वतंत्र व्यक्ति हों, स्वतंत्र इन द सेंस कि हमारे जो विचार हो मौलिक हो, सृजनात्मक हो, हम चीज़ों को तार्किकता के आधार पर स्वीकार या नकार सकें, वो चीज़ नहीं रह गई है। क्यों? क्योंकि साइंस और टेक्नोलॉजी ने सबसे बड़ी भूमिका निभाई है कि हमारी सोच को एक विशेष विचारधारा की तरफ, फॉर एग्जांपल साइंस और टेक्नोलॉजी ने, जो पूंजीवाद ने साइंस और टेक्नोलॉजी को लाया, तो वो उसका एक उद्देश्य यह था कि है ना, उसमें दिखाया गया कि जो पूंजीवाद है यही एक ऐसी विचारधारा है जिसके माध्यम से हम लोग साइंस और टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा प्रगति कर सकते हैं। फिर साइंस एंड टेक्नोलॉजी का भी प्रयोग किया गया पूंजीवाद को बढ़ाने के लिए। तो पहले पूंजीवाद ने साइंस और टेक्नोलॉजी को बढ़ाया अपनी विचारधारा को आगे करके कि साइंस और टेक्नोलॉजी केवल पूंजीवादी समाज में ही संभव है। और फिर पूंजीवाद ने भी, फिर साइंस और टेक्नोलॉजी ने भी पूंजीवाद को हमें उसी तरह के ऐड, हम जब घर से निकलते हैं तो हमें उस तरह के एड्स दिखाई देते हैं, टीवी में उसी तरह के एड्स आते हैं। आप एक बार मोबाइल में कोई चीज़ सुन लो या कि कोई चीज़ आप सर्च कर लो, आप परेशान हो जाओगे। फेसबुक, इंस्टा, हर जगह आपको वही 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 ऐड दिखेंगे। ये क्या है? हमारी मौलिकता को इसने ख़त्म कर दिया, हमारी मौलिकता को इसने ख़त्म कर दिया। हर जगह हमें पूंजीवाद के जैसे दिखाए जाते हैं। हैबरमास का आलोचनात्मक सिद्धांत, मार्क्सवादी होते हुए भी हैबरमास ने कट्टर मार्क्सवाद को अस्वीकार किया। कट्टर मार्क्सवाद यानी ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिज्म, जो कि लेनिन और उसके बाद स्टालिन ने प्रपोगेट किया था। साथ ही मार्क्सवाद को समकालीन समाज में अधिक से अधिक प्रासंगिक बनाने के लिए उनका पुनर्निर्माण भी किया है। हैबरमास का नव मार्क्सवाद जर्मन समाजशास्त्री मैक्स वेबर, मनोवैज्ञानिक फ्रायड और अमेरिकन भाषाविद नोम चॉम्स्की से नोम चॉम्स्की से प्रभावित है। हैबरमास का आलोचनात्मक व नव मार्क्सवादी सिद्धांत संप्रेषण का युक्ति युक्त या तार्किक सिद्धांत है, रैशनल थ्योरी ऑफ कम्युनिकेशन कहलाता है। वेबर व उसकी बुद्धिसंगतता पर बुद्धिसंगतता का हैबरमास पर प्रभाव, तो effect of Weber's rationality on Habermas. Habermas ने मैक्स वेबर से बुद्धिसंगतता या तार्किकता को लिया, जहां मार्क्स का द्वंद्वात्मक भौतिकवाद व्यक्ति को हाशिए पर डाल देता है, वहीं वेबर व्यक्ति की बुद्धिसंगतता बुद्धिसंगत क्रिया या रैशनल एक्शन को सामाजिक परिवर्तन में महत्वपूर्ण मानता है। तो मार्क्स का जो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है ये व्यक्ति को हाशिए में डाल देता है, व्यक्ति अब इम्पोर्टेंट नहीं है, व्यक्ति इम्पोर्टेंट नहीं है। लेकिन जो वेबर है ये व्यक्ति की बुद्धि संगत क्रिया यानी रैशनल एक्शन, जो व्यक्ति अपने दिमाग से अपनी सोची समझी जो उसकी बुद्धि होती है उसके माध्यम से जो निर्णय लेता है उस पर ही विश्वास करता है और कहता है कि एक व्यक्ति जो तर्कशील होगा वो अच्छे निर्णय पर पहुंच सकता है। तो आप एक व्यक्ति को आप एक व्यक्ति को दरकिनार नहीं कर सकते, यही बात है। फ्रायड का मनोविज्ञान, फ्रायड का मनोविश्लेषण हुआ हैबरमास। तो सिगमंड फ्रायड का दावा था कि उसका मनोविश्लेषण सिद्धांत यानी साइको एनालिटिकल थ्योरी अन आनुभविक है, यानी ये हमने एक्सपीरियंस पर बेस्ड है, ऑब्जर्वेशन पर बेस्ड है, जो मनुष्य के व्यक्तिगत संसार का भली प्रकार अध्ययन करता है। हैबरमास का आलोचनात्मक सिद्धांत वस्तुतः एक अभिव्यक्तिशील क्रिया है यानी कम्युनिकेटिव एक्शन है, कम्युनिकेटिव एक्शन है, जिसका आधार स्तंभ फ्रायड का मनोविश्लेषण है, फ्रायड का मनोविश्लेषण है।